हेलो गाइस, गूड मॉर्णिंग, हम यहाँ कयांग वेली में आए हैं, यह लाहौल स्पिती का एक पार्ट है और जो यह पहाड आपको सामने दिख रहा है, इसको पारवती माता का माइका कहते हैं और इस पाहाड के साथ सामने ही जो दूसरे पाहाड के व्यूज हैं, उनके लिए काफी यहाँ लोकलाइट्स की मान जाता है, लोग कहते हैं कि इस पूरी लोकेशन को पारवती माता के माइके की तरफ से मान जाता है, और यहाँ के लोगों को माता के माइके वाले कहा जाता है तो आप इस location का view देखिए, ये बहुत सुंदर है इसके सामने जो mountains है, इसके उपर जो curves है, localize की इसके लिए भी मान्यता है, कि ये माता की साड़ी को resemble करते हैं आप इसको clearly देखिए, यहां कितने सारे इसमें cuts and curves है तो लोग कहते हैं कि जब माता की शादी हुई थी, तब वो मनी महेश गए थे, शिवजी के साथ तो वहां कहते हैं कि मनी महेश तक, जो साड़ी की जो cuts हैं ये, वहां तक पहाड में resemble होते हैं और इसी वज़े से यहां के लोगों को मनी महेश जाके सबसे पहरे दर्शन होते हैं कितनी भी धुन्दों, वो सारे धुन्दवां से हट जाती हैं जब लाहॉल का ये कयोंग वैली के लोग दर्शन के लिए मनी महेश जाते हैं आक ये जो पहाडी है, इस पहाडी के नीचे इग्षाक्ली Tandi विलेज है टांडी विलेज की की इडिगेशन इस ग्लेशीर के ऊपर डिपेंडेंट है और ये ग्लेशीयर, इस साइऑड़े ग्लेशीर है, इस पहाड़ की पीछेशी इस पूरा गाओं आप दीखिये इस गाउ में plain वाला area है और cultivation के लिए यहां पे यह लोग dependent है इस glacier पर इसके साथ ही यह river view आपको दिख रहा है यह river जो है इसे चंद्रा river कहते हैं माना जाता है कि चंद्रा और भागा दो rivers हैं दो sisters थी I guess यह और जो दोनों आके मर्ज होती है चंद्रा भागा रिवर बन जाते है उनके मर्ज होने से इसकी इलावा तांडी विलेज में ये भी मानिता है कि तांडी में माद्रॉपती का दासंसकार किया गया था तो उसके लिए भी ये काफी हिंदू धरम की काफी प्योर रिवर माने जाती है और टांडी में ही जैसे हरिद्वार में लोग अपने प्रियजनों की धासंसकार के लिए जाते हैं यहां के लोग बहुत ही महनती है और ऐसे ही आपको और वीडियो देखने हो तो लाइक कीजिए शेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए थैंक्यू गाइज